वीडियो में gear की पूरी जानकारी देंगे, gear ka module, root clearance, backlash सब बताएंगे, तो बने रहिए वीडियो में अंत तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel technical shadab sir में। तो आइए शुरू करते हैं। तो चलिएगा यहां देखेंगे, ये मैंने gear का एक फिगर बनाया है। इसमें मैं बात करूंगा कि मेजर कैसे करते हैं, यानी कि कहां से देखते हैं हम पिच, कहां से देखेंगे हम टीथ, और pitch circle diameter कहां से कहां तक होगा वो भी बताऊंगा, बड़े ध्यान से देखिएगा। पिच कुछ व्यक्ति कहां से कहां तक लेते हैं, यानी कि इसके टॉप से इसके टॉप तक, यानी कि ये दूरी हमारी पिच ले लेते हैं। ये भी कोई गलत नहीं है, लेकिन अगर एक्यूरेसी निकालनी हो फॉर्मूले के साथ, ठीक है, तो मैं कहां से कहां तक लूंगा वो देखिएगा। मेरी पिच जो हो जाएगी, आप इसको ध्यान में ना रखते हुए ये रखेंगे कि इसका पूरा टीथ, यानी कि यहां से शुरू करेंगे, इसका पूरा टीथ और इसकी जो ये खाली जगह है यहां से यहां तक, ये मैं पिच ले लूंगा, यानी कि पी। ठीक है, बात समझ में आ रही है। मैंने एक तो लिया टीथ पूरा, और टीथ का भी लेने का एक तरीका है, मैंने इसके ऊपर के पॉइंट से नहीं लिया और ना ही इसके यानी कि नीचे के पॉइंट से लिया है, इसके बीच के भाग को लिया है, बीच वाले पॉइंट से लिया है, यानी कि यहां से जो इसका मिडल पॉइंट है यहां से लिया है, तो पूरा तो टीथ हो गया, और जो नीचे खाली जगह है यानी कि दूसरे टीथ तक आने के लिए जो खाली जगह है, ये मेरी पिच हो जाएगी, जिसको मैं पी कहूंगा। ये बात आप याद रखेंगे। अब उसके बाद आता है डी। पहले मैं फॉर्मूला लिख देता हूं, यानी कि पी बराबर हमारा फॉर्मूला होता है पाई डी अपॉन टी। ये हमारा gear का formula होता है, जिसमें टी हमारे नंबर ऑफ टीथ है, ठीक है, नंबर ऑफ टीथ है टी। अब इसमें डी, डी हमारा diameter है, लेकिन याद रखेंगे diameter लेंगे कैसे वो भी मैं बताता हूं। Diameter हम यहां से यहां तक नहीं लेंगे, यानी कि इसका आउटर diameter नहीं लेंगे, ये diameter होता है pitch circle diameter. तो मैं इसको लिख देता हूं, जो हमारा diameter होता है ये, ये होता है हमारा pitch circle diameter, ठीक है, ये होता है हमारा pitch circle diameter. अब pitch circle diameter कहां से कहां तक लेते हैं देखेंगे, मैंने लाइन डॉटेड की है, यहां पे जो डॉटेड लाइन की है, यानी कि जो हमारे टीथ है, जो हमारे दांत हैं, उनके बीच से मैंने एक सर्कल बना दिया।
तो ये हमारा यहां से यहां तक का जो diameter होगा, यहां से यहां तक डोटेड से स्टार्ट होगा और डोटेड पे लास्ट होगा, जो इसके diameter होगा वो हमारा pitch circle diameter होगा, यानी कि डी। जो हम डी लेंगे वो इसके टीथ के मिड पॉइंट से और नीचे वाले टीथ के मिड पॉइंट के बीच की जो दूरी होगी वो diameter होगी, यानी कि pitch circle diameter होगी। पाई की वैल्यू कैसे रखते हैं? पाई की वैल्यू फिक्स होती है 3.142, ठीक है। तो अगर मेरे को पिच निकालनी है तो इसका diameter लेंगे और नंबर ऑफ टीथ गिनेंगे कितने हैं और फॉर्मूले में रखेंगे और पिच निकल जाएगी। पिच किसको कहते हैं मैंने बता ही दिया कि यहां से यहां तक जो है वो निकल जाएगी। ऐसे ही अगर पिच हमने मेजर कर ली, टीथ निकालने हो तो diameter लेंगे और टीथ निकाल लेंगे फॉर्मूले के साथ में, ठीक है। अब इसके आगे आता है हमारा backlash. Backlash क्या होता है? Backlash के लिए मैं यहां पर बताता हूं। जैसे मेरा कोई gear है, यहां देखिएगा मैंने इस gear का एक टीथ, यानी कि जब हमारे दो gear आपस में रोटेट होंगे तो क्या होगा, अगर ये वाला gear इधर से चलेगा, मैंने डायरेक्शन बनाई इधर से, तो ये इसका टीथ इस वाले gear के टीथ से टच रहेगा और जिस साइड में टच हो रहा है तो उसके दूसरी साइड में एक हल्का सा गैप रह जाता है, एक हल्का सा गैप रह जाता है, यानी कि ये वाला गैप जो हमारा साइड में होगा, ये वाला, ठीक है, और एक रह जाता है जो gear के पीछे है। अब जो साइड वाला है उसको कहेंगे हम backlash. अब backlash बराबर कितना होता है हमारा, 0.06 की module से गुना कर देंगे, ठीक है, 0.06 की module से गुना कर देंगे तो हमारा backlash आ जाएगा। Module क्या होता है हमारा, देखिएगा यहां पर मैं module निकालूंगा। Module एम बराबर कितना होता है, डी अपॉन टी, ये हमारा module का formula है, ठीक है। यानी कि अगर यहां से मैं पाई हटा दूं, यहां से मैं पाई हटा दूं तो मेरा ये module आ जाएगा, यानी कि एम बराबर डी अपॉन टी, ये हमारा module आ जाता है अगर यहां से पाई हट जाता है, ठीक है। Module निकल जाता है इससे। Module क्या होता है, इसका diameter और नंबर ऑफ टीथ, और backlash अगर निकालना हो तो 0.06 को module से गुना कर देंगे। ऐसे ही हम निकालेंगे root clearance. Root clearance, root clearance बराबर कितना होता है, 4.5 इंटू backlash.
जो हमारी backlash आई है उसको अगर मैं 4.5 से गुना कर दूंगा तो हमारी root clearance आ जाएगी। root clearance किसको कहते हैं? जो यह साइड में गैप बचेगा, साइड में जो इसके पीछे जो गैप बचेगा, पीछे जो गैप बचेगा उसको कहेंगे root clearance, यानी कि जड़ वाली क्लियरेंस जो जड़ में, ठीक है। तो ये कंप्लीट बेसिक जितने भी क्वेश्चंस और जितने भी फॉर्मूले थे ऑलरेडी बता चुका हूं। कोई प्रॉब्लम होगी तो कमेंट में जरूर पूछिएगा। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा, अच्छी लगी तो लाइक कर देना, जो चैनल पे नए आए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टेक्निकल टॉपिक लेकर फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।